नमस्कार साथियों, मेरा नाम है आर के सिंह। Sanskriti IAS के Places In News प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज से पहले हम अपने Places In News सीरीज में जिन प्लेसेस की चर्चा करते आ रहे हैं वे सभी प्लेसेस पृथ्वी पर अवस्थित है, लेकिन आज हम अपने इस एपिसोड में जिस प्लेस की चर्चा करने वाले हैं वो स्थान पृथ्वी पर अवस्थित नहीं है, बल्कि पृथ्वी से दूर जो मंगल ग्रह है उस पर अवस्थित है। ये कौन सा प्लेस है? तो पृथ्वी से दूर जो मंगल ग्रह है वहाँ पर जो Olympus Mons ज्वालामुखी है उसकी चर्चा आज हम अपने इस एपिसोड में करने वाले हैं। क्यों करने वाले हैं? तो इसी ज्वालामुखी के संदर्भ में एक शोध आया है जिसके कारण से ये ज्वालामुखी आजकल चर्चा का विषय बना हुआ है। तो इससे जुड़े हुए जो भी महत्वपूर्ण कह सकते हैं पहलू होंगे उन पर हम चर्चा करेंगे। साथ ही भारत में जो महत्वपूर्ण ज्वालामुखी क्षेत्र हैं उनकी भी चर्चा संक्षिप्त रूप से करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करें कि इस शोध के संदर्भ में न्यूज क्या है, तो न्यूज देख लेते हैं। न्यूज है 1.5 lakh tons of water frost found on Mars tallest volcano, what it mean. तो देखिए न्यूज को समझने का प्रयास करते हैं। तो मंगल ग्रह के सबसे ऊंचे ज्वालामुखी पर 1.5 लाख टन पानी का एक बर्फ पाया गया है, एक बर्फ की खोज की गई है, जिससे ये जो कि मार्स जो है, जो मंगल ग्रह है, इसको लाल ग्रह भी कहा जाता है। चित्र में आप देख सकते हैं कि ये किस कलर का दिख रहा है। तो ये भी कहा जा रहा है, ये जो रिसर्च आई है यहाँ पर बड़ा एक कह सकते हैं कि बर्फ की खोज की गई है, जिसके आधार पर ये कहा जा रहा है कि लाल ग्रह पे सक्रिय जल चक्र का, इससे क्या है कि अवस्थिति का बोध होता है। इससे ये भी कहा जा रहा है कि आने वाले भविष्य में जो भी इससे जुड़े हुए रिसर्च होंगे, जो अन्वेषण होंगे, उनमें ये शोध और मदद करेगा। तो इस कारण से क्या है कि ये चर्चा में है। थोड़ा सा शोध को और डिटेल में देखने का प्रयास करते हैं। तो जो रिसर्चर हैं, जो वैज्ञानिक हैं, इन्होंने मंगल ग्रह के सबसे ऊंचे जो कह सकते हैं कि यहाँ पर जो ज्वालामुखी है, जो Olympus Mons है, इसके संदर्भ में यहाँ पर लगभग 13.5 मील की ऊंचाई पे, और किस समय, तो मंगल ग्रह पे जब ठंड का मौसम होता है और सुबह के समय क्या है कि इतने ऊंचाई पर इस ज्वालामुखी क्षेत्र में कहें तो बर्फ देखने को मिले हैं, और इस कारण से ये लगातार चर्चा में बना हुआ है। ये भी कहा जा रहा है कि ये जो खोज है ये अभूतपूर्व खोज है।
और मंगल ग्रह के शुष्क भूमध्य रेखा के बारे में जो पिछली अवधारणाएं थी, जो मान्यताएं थी, उनको ये खंडित करता है, चुनौती देता है और ग्रह के जल गतिशीलता के बारे में एक नई जानकारी भी प्रदान करता है। यही नहीं, संभावित रूप से भविष्य में जो भी अन्वेषण होंगे उनमें भी ये मदद करेगा। तो ये हमने देख लिया। चूंकि बात किसकी हो रही है तो मार्स के, मंगल के Olympus Mons ज्वालामुखी की चर्चा हो रही है। तो थोड़ा सा इस ज्वालामुखी के बारे में भी हम समझने का प्रयास करते हैं। अगर हम बात करें कि ये जो पूरा ज्वालामुखी है ये कहाँ पर अवस्थित है, तो अगर हम बात करें तो ये जो मंगल ग्रह है उसके पश्चिमी गोलार्ध में, कहाँ पर, तो उसके पश्चिमी गोलार्ध में ये अवस्थित एक ज्वालामुखी है। और मूल रूप से क्या है कि ये एक शील्ड, ये किस प्रकार का ज्वालामुखी है, तो ये एक शील्ड ज्वालामुखी है। ये क्या होता है इसके बारे में भी हम देखेंगे, क्योंकि अभी तक हमने ज्वालामुखी के संदर्भ में जो भी अध्ययन किया है वो पृथ्वी के संदर्भ में किया है। तो ज्वालामुखी के जो प्रकार होते हैं उसके उद्गार के आधार पर, उसकी बारंबारता के आधार पर, उसकी विस्फोटकता के आधार पर, तो उसी में से क्या है कि एक वर्गीकरण है शील्ड प्रकार का ज्वालामुखी। तो ये जो वोल्केनो है ये किस प्रकार का है, तो ये एक शील्ड ज्वालामुखी का उदाहरण है। अगली बात करें कि ये जो ज्वालामुखी है इसकी ऊंचाई कितनी है, तो इसकी जो ऊंचाई है, ये जो माउंट एवरेस्ट है, जो माउंट एवरेस्ट पर्वत है, इसकी ऊंचाई की थ्री टाइम्स है, यानी इसकी ऊंचाई की तीन गुना इसकी ऊंचाई है। और अगर इसके चौड़ाई की बात करें तो जो हवाई द्वीप है, जो हवाई आइलैंड है, उससे क्या है कि इसकी जो चौड़ाई है उससे भी अधिक है, यानी इसकी चौड़ाई लगभग 550 किलोमीटर से भी अधिक है। अगर हम बात करें कि आखिर ये जो वोल्केनो है ये कितना पुराना है, तो ये लगभग 3.5 अरब वर्ष पुराना है। और अगर इसके निर्माण की बात करें, यानी इसका फॉर्मेशन कब हुआ था, तो मंगल ग्रह का जो इतिहास है उसके संदर्भ में जो प्रारंभिक काल है उस काल में इसका निर्माण हुआ था। और अगर इस वोल्केनो के स्लोप की बात करें तो ये सपाट ढाल वाला है। इसका जो स्लोप है वो दो से लेकर पाँच डिग्री के बीच में देखने को मिला है। यही नहीं, इसका जो शिखर है, जो काल्डेरा है, उसकी चौड़ाई काफ़ी अधिक है, लगभग 80 किलोमीटर इसकी चौड़ाई है। और इसमें कई गड्ढे कह सकते हैं कि जिनका निर्माण हुआ है, और ये जिन गड्ढों का निर्माण हुआ है वो क्या है कि वो ज्वालामुखी विस्फोट के द्वारा होता है। लेकिन अगर इसकी तुलना हम पृथ्वी पर जो भी कह सकते हैं काल्डेरा है उनसे करें तो वो इसके ठीक विपरीत है।
पृथ्वी पर स्थित अनेक ज्वालामुखियों के अगर हम बात करें तो आमतौर पर एकल जटिल काल्डेरा देखने को मिलता है। तो उस दृष्टिकोण से क्या है कि ये पूरी तरह से उसके ठीक उल्टा है। तो ये हमने देख लिया। अब थोड़ा सा हम बात कर लेते हैं कि शील्ड ज्वालामुखी आखिर होता क्या है, इसके बारे में जो मूल मूल बातें हैं उन पर भी हम चर्चा कर लेते हैं। तो पृथ्वी पर जो बड़े ज्वालामुखी हैं उनमें ये शामिल है। ये मिश्रित ज्वालामुखियों की तरह शंकाकार चोटियों वाले ऊंचे पहाड़ नहीं बनाते हैं। इसके बजाय क्या है कि ये कह सकते हैं कि कम ढाल वाले, कम स्लोप वाले चौड़े ज्वालामुखी निर्मित करते हैं। और ये पूर्णतः क्या होता है कि बेसाल्ट से निर्मित होते हैं और एक प्रकार का ऐसा लावा जो विस्फोट होने पर बहुत तरल होता है, इसमें सिलिका की मात्रा कम होता है, ये चिपचिपा कम होता है और इस कारण से क्या है कि ये दूर तक फैलता है। यही कारण है कि ऐसे ज्वालामुखी में जो ढाल होते हैं वो काफ़ी कम होते हैं, स्लोप कम होता है। और इस प्रकार के अगर हम किसी ज्वालामुखी उदाहरण की बात करें जो पृथ्वी पर है, तो जो हवाईयन शील्ड ज्वालामुखी है वो इसका सबसे प्रमुख उदाहरण है। तो ये हमने देख लिया। अब देखिए इसी में थोड़ा सा संक्षिप्त रूप से अगर हम बात करें कि आखिर ज्वालामुखी होता क्या है, तो अगर एक बड़े विद्वान के अनुसार हम देखें जो कि आर्थर होम्स है, ये कहते हैं कि ज्वालामुखी मुख्यतः एक दरार या छिद्र है जिसका संबंध भूगर्भ से है। इससे लावा का प्रवाह अत्यंत कह सकते हैं कि तप्त जल के गुब्बारे या गैसों का भयंकर विस्फोट तथा ज्वालामुखी राख का उद्गार होता है। ओवरऑल ये क्या कहना चाह रहा है कि पृथ्वी के भूपर्पटी पर एक ऐसा छिद्र जिससे क्या हो कि लावा उत्पन्न हो, गैस निकले, जलवाष्प निकले और अन्य पदार्थ निकले, तो ऐसे छिद्र वाले क्षेत्र को क्या बोलते हैं, वोल्केनो या ज्वालामुखी बोलते हैं। दूसरी अगर हम बात करें तो दूसरी जो होती है वो ज्वालामुखिता होता है, वोल्केनिज्म। ये क्या होता है तो जो ज्वालामुखिता होती है ये एक घटना होती है, एक प्रक्रिया होती है, एक गतिविधि होती है जहां पर ठोस तरल पदार्थ, गैस और उनके जो मिश्रण है एक ठोस सतह वाले खगोलीय पिंड की सतह से फूटते हैं। जैसे पृथ्वी है, चंद्रमा है, बहुत सारे जो क्षुद्र ग्रह हैं, वहां से क्या है कि इस प्रकार की जो कह सकते हैं कि गतिविधि होती है, घटना होती है, उसी को वोल्केनिज्म हम कहते हैं। अब देखिए थोड़ा सा जो महत्वपूर्ण हमारे लिए है वो है कि ज्वालामुखी के कौन से प्रकार होते हैं। तो देखिए इसके दो प्रकार होते हैं। पहला जो प्रकार है वो आपके लिए सबसे अधिक महत्वपूर्ण है, वो क्या है तो विस्फोट की आवृत्ति के आधार पर जो वर्गीकरण होता है ज्वालामुखी का वो तीन प्रकार से होता है। वो क्या होता है तो एक्टिव वोल्केनो यानी सक्रिय ज्वालामुखी, डोरमेंट वोल्केनो यानी प्रसुप्त ज्वालामुखी, और तीसरा होता है एक्सटिंक्ट वोल्केनो यानी मृत कहिए सुप्त ज्वालामुखी। ये तीन ज्वालामुखी है, होते हैं। ये क्या होते हैं तो एक्टिव वोल्केनो होता है कि पहले जो वोल्केनो सक्रिय था, आज भी क्या है कि वहां से ज्वालामुखी विस्फोट हो रहा है और भविष्य में भी होने की संभावना है। तो ऐसे जो वोल्केनो होते हैं उनको एक्टिव वोल्केनो बोलते हैं। दूसरा जो है वो क्या है, प्रसुप्त यानी डोरमेंट वोल्केनो। ये क्या होता है कि ये पहले हुआ था विस्फोट और वर्तमान में क्या है कि ये विस्फोट हो रहा है या फिर बंद है, और भविष्य में भी हो सकता है कि इससे विस्फोट हो सके। तो इस प्रकार का जो वोल्केनो होता है उसी को हम डोरमेंट वोल्केनो बोलते हैं। तीसरा क्या होता है, तो ये होता है एक्सटिंक्ट वोल्केनो यानी सुप्त। ये कहने का मतलब क्या है कि भविष्य में इसकी संभावना विस्फोट होने की न के बराबर होती है या फिर विस्फोट होने की संभावना होती ही नहीं है। तो इस प्रकार का जो वोल्केनो है इसी को हम सुप्त या मृत ज्वालामुखी बोलते हैं। तो ये हमने देख लिया। अब देखिए हमारे लिए जो सबसे महत्वपूर्ण है वो है कि भारत में जो ज्वालामुखी है वो कौन से क्षेत्र है। तो एक आंकड़ा देखते हैं। जो गोवा में स्थित राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्थान है, इसके शोधकर्ताओं के अनुसार भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी कहाँ पर है, तो अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह में है। ये क्या है कि डेढ़ सौ वर्षों से अधिक समय तक ये क्या था, इनएक्टिव पोजीशन में था, यानी यहाँ पर कोई विस्फोट नहीं हुआ। लेकिन वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में, 1991 में क्या है कि यहाँ पर फिर से क्या है कि यहाँ पर विस्फोट की स्थिति देखने को मिली। अब देखिए ये आपके सामने मैप दिया गया है। ये वाला जो क्षेत्र है नार्कोंडम, बैरन आइलैंड, ये क्या है कि इसी क्षेत्र की बात हो रही है और इसीलिए कहा जाता है कि जो यहाँ पर आप देखेंगे ये जो क्षेत्र है ये इस समय भारत में सक्रिय ज्वालामुखी क्षेत्र के रूप में जाने जाते हैं, जिनकी हम चर्चा करें। अब देखिए थोड़ा सा मैप पे हम देख लेते हैं कि भारत में ज्वालामुखी जो है, जो कौन से क्षेत्र हैं उनकी हम चर्चा करें। तो देखिए जो बैरन आइलैंड है जिसकी हमने बात की, तो ये क्या है कि इस समय एक्टिव पोजीशन में भारत का एकमात्र ज्वालामुखी क्षेत्र है। इसके अलावा अगर हम बात करें कि कौन से क्षेत्र हैं, तो देखिए आपको देखने को मिलेगा नारकोंडम, ये कहाँ पर है, तो अंडमान द्वीप समूह में है और ये क्या है कि स्टेटो ज्वालामुखी अर्ध निष्क्रिय स्थिति में है। इसके अलावा अगर हम बात करें कि कौन-कौन से क्षेत्र हैं जो भारत में ज्वालामुखी से संबंधित है, ये सारे क्या है कि इनएक्टिव पोजीशन में है, इनके विस्फोट होने की संभावना नहीं है। कौन से क्षेत्र है, तो दक्कन का पठार इसमें शामिल है, बाराटांग द्वीप शामिल है, धिनोधर हिल शामिल है, ढोसी हिल शामिल है, तोशाम हिल शामिल है और लोकटक झील शामिल है। ये कहाँ पर है, तो दक्कन का जो पठार है आपको मध्य भारत में देखने को मिलेगा। जो बाराटांग द्वीप है ये अंडमान द्वीप समूह में आपको देखने को मिलेगा। 2003 में ये सक्रिय था।
अगर धिनोधर हिल की बात करें तो ये गुजरात से संबंधित है, ढोसी हिल हरियाणा से संबंधित है, तोसाम हिल हरियाणा से संबंधित है और जो लोकटक झील है ये मणिपुर से संबंधित है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण क्षेत्र हैं जो भारत में ज्वालामुखी दृष्टिकोण से क्या है कि ये महत्वपूर्ण है। अब देखिए ये जो क्षेत्र हैं इनको संक्षिप्त में हम देख लेते हैं कि भारत में ये कहाँ पर हमें देखने को मिल सकते हैं। तो देखिए पहला क्या है कि नार्कोंडम है। नार्कोंडम की बात करें तो ये अंडमान सागर में स्थित छोटा एक क्या है, ज्वालामुखी द्वीप है, एक आइलैंड है वोल्केनो। दूसरी अगर बात करें तो द्वीप की जो चोटी है वो समुद्र तल से 710 मीटर ऊंची है। यह एंडीसाइट प्रकार के कह सकते हैं कि पदार्थ से बनी हुई है और यह अंडमान द्वीप समूह का ही हिस्सा है, जिसका मुख्य भाग पश्चिम में लगभग 124 किलोमीटर दूर स्थित है। तो ये आपके लिए लोकेशन महत्वपूर्ण है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो दक्कन ट्रैप की स्थिति भी आपके लिए महत्वपूर्ण है। इसके बारे में जो जानकारी है वो आपको होनी चाहिए। केवल हम मैप को देख लेते हैं तो ये वाला क्षेत्र है। अगला क्षेत्र देख लेते हैं, ये है बाराटांग द्वीप। जो ये द्वीप है इसकी अवस्थिति आपके लिए महत्वपूर्ण है। ये कहाँ पर आपको देखने को मिलेगा तो ये देखिए अंडमान निकोबार द्वीप वाला पूरा ये क्षेत्र है और मूल रूप से जो अंडमान द्वीप समूह क्षेत्र है यहीं पर मध्य में आएंगे तो आपको बाराटांग जो आइलैंड है ये देखने को मिलेगा। तो इसकी अवस्थिति आपको जानना है। अगला हम देख लेते हैं, ये है धीनोधर हिल। ये कहाँ पर देखने को मिलेगा तो भारत में गुजरात के कच्छ जिले के नखत्राणा तालुका में ये आपको देखने को मिलेगा। कहाँ पर? तो ये आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा ये लोकेशन। तो ये लोकेशन भी आपके लिए महत्वपूर्ण है। इसके अलावा जो ढोसी हिल है ये कहाँ पर देखने को मिलेगा तो ये आपको जो हिल देखने को मिलेगा यहाँ पर देखने को मिलेगा। यहाँ पर जो आएंगे आप अरावली क्षेत्र में तो यहीं पर ये आपको क्षेत्र देखने को मिलेगा। अगला है तोसाम हिल। तोसाम हिल ये कहाँ पर देखने को मिलेगा तो जो तोसाम हिल पहाड़ियाँ हैं तो हरियाणा का जो अलवर क्षेत्र है यहीं पर आपको ये क्षेत्र देखने को मिलेगा। तो इसका जो लोकेशन है वो आपके लिए सबसे महत्वपूर्ण है। यही नहीं, ये जो क्षेत्र है ये जैव विविधता के दृष्टिकोण से भी महत्वपूर्ण है। तो ये हमने देख लिया। आज की चर्चा पर एक प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न क्या है तो निम्नलिखित ग्रहों में से आकार के दृष्टिकोण से कौन सा सबसे बड़ा ग्रह है? विकल्प दिए गए हैं, पहला है बुध, दूसरा है मंगल, तीसरा है शुक्र और चौथा है पृथ्वी। तो आज के एपिसोड में हमने मंगल ग्रह के Olympus Mons ज्वालामुखी की चर्चा की और इससे जुड़े हुए जो भी महत्वपूर्ण पहलू थे उन पर बात की। साथ ही भारत में जो महत्वपूर्ण ज्वालामुखी क्षेत्र है उन पर भी चर्चा की। तो आज के एपिसोड में इतना ही। नए एपिसोड में एक नए प्लेस के साथ फिर मिलेंगे। तो आज आप हमारे साथ बने रहें, इसके लिए धन्यवाद।